बच्चों, आज हम नागरिक शास्त्र विषय के अंतर्गत राष्ट्रपति प्रकरण पर चर्चा करेंगे। राष्ट्रपति संघ की कार्यपालिका का प्रधान होता है। तो पहले हम जानते हैं कि कार्यपालिका क्या होती है। सरकार का वो अंग जो नियमों, कानूनों को लागू करता है, कार्यपालिका कहलाता है और इसी कार्यपालिका का प्रधान होता है राष्ट्रपति। भारत का राष्ट्रपति प्रथम नागरिक होता है। वो भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है। समस्त कार्यपालिका शक्तियाँ राष्ट्रपति को प्राप्त होती हैं, लेकिन वास्तविक शक्तियाँ प्रधानमंत्री और उसके मंत्रिपरिषद के पास ही होती हैं। आप जानते हैं कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होता है। राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होता है और इसमें सम्मिलित होते हैं सदन के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं और संघ राज्य क्षेत्रों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। ये दोनों सदस्य मिलकर राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। अब हम जानते हैं कि राष्ट्रपति का कार्यकाल क्या होता है। राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है पाँच वर्ष, मतलब राष्ट्रपति पाँच वर्ष तक काम करता है और उसके बाद फिर से नया चुनाव होता है और नए राष्ट्रपति का निर्वाचन होता है। लेकिन राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाने पर या त्यागपत्र देने पर राष्ट्रपति का पद खाली हो जाता है तो उपराष्ट्रपति को ये मिल जाता है कार्य करने के लिए। वो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है। इसके अतिरिक्त यदि राष्ट्रपति संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन करे तो उसे संसद द्वारा महाअभियोग की प्रक्रिया से हटाया जा सकता है। इसे हटाने का प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में रखा जा सकता है। अब हम जानते हैं कि राष्ट्रपति पद के लिए योग्यताएँ क्या होनी चाहिए। सबसे पहले तो वो भारत का नागरिक हो, उसकी आयु 35 वर्ष हो, वो किसी भी लाभ के पद पर न हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखता हो। चलिए अब जानते हैं कि राष्ट्रपति की शक्तियाँ और कार्य क्या-क्या होते हैं। भारत सरकार के समस्त शासन संबंधी कार्य राष्ट्रपति के नाम से किए जाते हैं। राष्ट्रपति की शक्तियाँ कुछ इस प्रकार हैं। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को नियुक्त करता है। प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है और उनके विभागों का बंटवारा करता है। राष्ट्रपति राज्यपालों, उच्चतम व उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। निर्वाचन आयोग के मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य आयुक्तों, जो कि भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करता है। कानून बनाने में भी राष्ट्रपति की ही भूमिका होती है।
एक बहुत बड़ा पावर या शक्ति जो राष्ट्रपति को प्राप्त है वो है क्षमादान की शक्ति। राष्ट्रपति मृत्युदंड या अन्य दंड प्राप्त व्यक्तियों को क्षमा कर सकता है या दंड को कुछ समय के लिए स्थगित एवं परिवर्तित कर सकता है। इसके अतिरिक्त कुछ आपातकालीन शक्तियां भी राष्ट्रपति के पास हैं। वो हैं युद्ध, बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करना, राज्यों में संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लगना, वित्तीय संकट के समय वित्तीय आपात की घोषणा करना, ये सारी शक्तियां राष्ट्रपति के पास ही हैं। हमारे संविधान के अनुच्छेद अट्ठावन में राष्ट्रपति पद की योग्यताओं का वर्णन किया गया है। साथ ही राष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवादों का निपटारा उच्च न्यायालय द्वारा किया जाता है। निर्वाचन अवैध घोषित होने पर इसके द्वारा किए गए कार्य अवैध घोषित नहीं होते। राष्ट्रपति का निर्वाचन समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा ही होता है। और एक अधिकार और है जिसमें राष्ट्रपति 12 सदस्यों को चयनित करके उन्हें चुनता है। राष्ट्रपति की सैलरी पाँच लाख रुपये प्रति माह है, जिस पर उसे किसी प्रकार का टैक्स नहीं चुकाना होता। इसके अलावा राष्ट्रपति को कई भत्ते भी मिलते हैं। आवास नई दिल्ली में स्थित राष्ट्रपति भवन होता है, जो भारत के राष्ट्रपति का आधिकारिक निवास स्थान है और इनके पास इस भवन में 340 कमरे हैं। ये बहुत बड़े वर्ग फुट में फैला हुआ है। राष्ट्रपति के कार्यकाल के दौरान उसके वेतन और भत्तों में किसी भी प्रकार की कमी नहीं की जा सकती और राष्ट्रपति के लिए पेंशन भी निर्धारित की गई है। स्वतंत्रता के बाद से अब तक भारत में चौदह राष्ट्रपति हो चुके हैं और पंद्रहवें राष्ट्रपति के रूप में द्रौपदी मुर्मू भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति बनी हैं, जो कि 25 जुलाई 2022 को भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति चुनी गई। हमारे भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो लगातार दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। साथ ही डॉक्टर एस राधाकृष्णन दो बार उपराष्ट्रपति बने और एक बार राष्ट्रपति बने। वीवी गिरी केवल एकमात्र ऐसे राष्ट्रपति थे जिनके निर्वाचन के समय दूसरे चक्र की मतगणना करनी पड़ी। नीलम संजीव रेड्डी ऐसे राष्ट्रपति हुए जो एक बार चुनाव में हार गए, फिर बाद में निर्विरोध राष्ट्रपति चुने गए। भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति के तौर पर प्रतिभा देवी सिंह पाटिल चुनी गई थीं। बच्चों, वर्कशीट में दिए गए प्रश्नों के उत्तर अवश्य दीजिए। आज के लिए वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे। धन्यवाद।